Hello students, today our class it's about integration. It's lecture 3 और chapter wise हम क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं। आपको कोई दिक्कत होता है तो आप कमेंट पे प्लीज़ बताइए, और हम ट्राई कर रहे हैं कि सारे important questions और एक टाइप का क्वेश्चंस कवर करते जाएं। यहाँ पर मैं दो क्वेश्चन आपको दिख रहा है और दे के लिखा हुआ है मैंने, एक ही टाइप का क्वेश्चन है, कोई भी एक मैं आपको सॉल्व करके दिखाऊंगी, दूसरे वाला आप घर पे ट्राई करना। जैसे कि first question integration sine square x cos two x d x, और ऐसे भी हो सकता है integration cos square x cos two x d x. ऐसे टाइप के क्वेश्चन आप कैसे सॉल्व करोगे, आपको ध्यान देना है लीनियर पावर पे लेके जाइए। अगर आप लीनियर पावर पे लेके जा सकते हो, मतलब पावर वन हो सकता है, तो आप उसको इंटीग्रेट किसी भी तरीके से इजीली कर सकते हो। अगर स्क्वायर पावर क्यूब पावर में हो जाता है तो इंटीग्रेट करने में ज़्यादा दिक्कत आता है। इसीलिए हम कॉस टू एक्स को एक्स में नहीं करेंगे, एक्स को टू एक्स के टू एक्स एंगल में कन्वर्ट करेंगे। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, जैसे कि साइन स्क्वायर एक्स है ना, टू साइन स्क्वायर एक्स का फॉर्मूला हमें पता होता है, तो टू साइन स्क्वायर एक्स करते हैं, तो हमने टू एक्स्ट्रा लिया हुआ है तो सामने हाफ मल्टीप्लाई करते हैं और कॉस टू एक्स जैसा है वो ऐसे रहने देते हैं। अब यहाँ पर भी टू लेना, ठीक है, और हाफ बाहर में लिखना, ऐसे यहाँ से क्या आता है टू साइन स्क्वायर एक्स मतलब one one minus cos two x बनता है formula into cos two x d x. इसमें भी ऐसा ही आपको कुछ दिखेगा, one plus cos two x ऐसे करने से, राइट। सो ये आपका फॉर्मूला बन जाता है, क्योंकि हमें पता है ना टू साइन स्क्वायर एक्स मतलब one minus cos two x बनता है, एंगल डबल होता है। ये ऐसे हम इस वाले फॉर्मूला का अप्लाई किया। तो अभी मल्टीप्लाई करने से कॉस टू एक्स बनता है minus cos square two x d x बन जाता है। देखिए इसका इंटीग्रेट करने में दिक्कत नहीं होगा। अब फिर से स्क्वायर आ गया, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, फिर से वहीं पर मल्टीप्लाइड विथ टू करना पड़ेगा। पहले मैं ब्रेक कर देती हूँ, ठीक है। तो इसका integration बन जाएगा, इसके ऊपर इंटीग्रेट करने के लिए इसके सामने एक टू चाहिए। तो हम क्या करते हैं, cos two x d x minus, इसका मतलब वन बाई फोर कर देते हैं, यहाँ पर एक टू ले लेते हैं, ठीक है ना। तो इसका integration formula क्या बन जाएगा, क्योंकि हमें पता है टू कॉस स्क्वायर थीटा मतलब one plus cos two theta होता है। इसका मतलब आपका ये two cos square two x मतलब one plus cos four x बन जाएगा, मतलब आपका one plus cos four x बन जाता है, डी एक्स हो जाता है। अभी इंडिविजुअली सबका integration कर दीजिए, ये आता है हाफ और कॉस टू एक्स का integration आता है sine two x by two, क्यों इसके सामने माइनस नहीं होगा, integration वाले पार्ट में मैंने समझाया था फॉर्मूला में, और ये एक्स में वन का integration एक्स होता है और इसका sine four x by four आता है और प्लस एक इंटीग्रेटिंग कांस्टेंट आता है c equals to integrating constant. ये आंसर बन जाता है आपका, ठीक है ना। ऐसे ही आप इसको भी, इस वाले क्वेश्चंस को भी टू इंटू करके कर सकते हैं, ठीक है, समझ में आया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं। Come to second type and third type questions. यहाँ पर सेकंड टाइप क्वेश्चन में आपको integration cos two x minus cos two alpha whole divided by cos x minus cos alpha दिख रहा है। यहाँ पर मैं आपको कुछ रूल्स बताती हूँ, जैसे कि आपको क्वेश्चन दिखने में यहाँ से आप ट्राई करना कि डिनोमिनेटर को हटा दे, ठीक है, और स्क्वायर पावर हो तो उसको लीनियर पावर पे लेके आए। यहाँ पर कोई स्क्वायर पावर नहीं है और डिनोमिनेटर को अगर आप हटाना चाहते हैं, नहीं तो आप ढूंढिए किसी का सब्सटीट्यूशन है कि नहीं, और थोड़ा सा प्रैक्टिस भी तो चाहिए, क्योंकि इसका सब्सटीट्यूट ए भी नहीं होता है, इसका सब्सटीट्यूशन ए भी नहीं होता है, किसी को सब्सटीट्यूट करने से नहीं होगा। आपको समझ में आ रहा है। डेरिवेटिव का फॉर्मूला अच्छे से याद हो तो बहुत ही ईजी है। अगर इसको हम हटा नहीं सकते, इसको हटा नहीं सकते, यहाँ पर और एक काम कर सकते हैं, यहाँ पर जो एंगल है एक्स एंड अल्फा है, यहाँ पर डबल है उसका, ठीक है ना। तो क्या करते हैं, इन, इन लोगों को एक्स में एंड अल्फा में हम कन्वर्ट कर देते हैं एंगल को। तो मैं क्या करती हूँ, इसको कॉस टू एक्स को फॉर्मूला में डाल देती हूँ, one plus two cos, sorry two cos square x minus one पे डाल देती हूँ। क्यों कॉस में लेके गई, क्योंकि नीचे ऑलरेडी कॉस में है। ये दो फॉर्मूला आता है, कॉस में आता है एक साइन पे आता है। सिमिलरली इसको भी मैं फॉर्मूला में ब्रेक कर लेती हूँ, ठीक है। अभी इसके बाद हमें, अभी जब हम ब्रैकेट उठाएँगे, आपको ये two cos square x minus one minus two cos square alpha plus one मिलेगा, ठीक है। तो इससे आपका क्या बन जाता है, ये ऊपर वन एंड वन कैंसिल होता है और दोनों से टू कॉमन आ जाता है। तो इससे इसका मतलब cos square x minus cos square alpha बनता है। अभी cos square x minus cos square alpha बनने से क्या होता है, ये a, a square minus b square वाला फॉर्मूला बन जाता है, ठीक है ना। तो आप फॉर्मूला में जब लिखेंगे ना, ये cos x minus cos alpha into cos x plus cos alpha होगा और नीचे whole divided by cos x minus cos alpha already बन जाता है। तो इसका मतलब ये कैंसिल हो जाता है, ठीक है। तो आपका रह जाता है two integration cos x plus cos alpha d x. X के रेस्पेक्ट में इंटीग्रेट हो रहा है तो कॉस एक्स तो एक फंक्शन है और कॉस अल्फा हो जाता है आपका कांस्टेंट। तो कॉस एक्स का integration साइन एक्स होता है और कॉस अल्फा आ जाता है और इसके लिए डी एक्स के लिए एक्स आ जाता है, प्लस ये आपका आंसर हो जाता है, ठीक है ना। सी यहाँ पर इंटीग्रेटिंग कांस्टेंट है, आपको लिखना पड़ेगा।
ठीक है, समझ में आया? अभी देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, ये थर्ड टाइप के क्वेश्चंस में हम कैसे करेंगे। ये ऐसे टाइप का रह सकता है, नहीं तो और भी एक ऐसे सेम तरीका का क्वेश्चन बनता है, वो आपका आता है integration cos x minus cos two x whole divided by one minus cos x, cos x minus cos two x whole divided by one minus cos two x. दोनों सेम तरीके से होगा, मैं एक दिखा रही हूँ करके, आप दूसरे वाले घर पे ट्राई करना। तो इसको करने के लिए आपको यहाँ पर भी देखिए किसी भी तरीके से आपको कन्वर्ट करना होगा, नहीं तो सब्सटीट्यूट करना होगा, कुछ भी नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, वन प्लस साइन एक्स को हटाने के लिए ऊपर वन साइन एक्स का पूरा टर्म लेके आते हैं। तो कॉस टू एक्स को हम साइन एक्स के फॉर्मूला में कन्वर्ट करते हैं, तो ये साइन एक्स है रख देते हैं और उसको इसका फॉर्मूला आता है one minus two sine square x और नीचे आ जाता है वन प्लस साइन एक्स, वो ऑलरेडी था। मैं कॉस पे लेके नहीं गई क्योंकि मैं ये साइन एक्स में सब लेके आ रही हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मेरा नीचे साइन एक्स है। अब इस वाले में क्या करना है, इसको कॉस में कन्वर्ट करना, क्योंकि नीचे कॉस में है और ये तो कॉस में ही है। तो ये आपका sine x minus one plus two sine square x whole divided by one plus sine x d x बन जाता है। ठीक है, ये quadratic equation in sine x एक है, तो आप इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन की तरह जब लिख लेंगे तब आपको यहाँ पर कुछ फैक्टराइजेशन दिखेगा, जैसे कि टू माइनस वन करने से ये आता है आपका, तो आप इसको ब्रेक कर सकते हैं। कैसे ब्रेक कर सकते हैं, two sine square x plus two sine x minus sine x minus one, इसको मैंने ब्रेक कर लिया, तोड़ लिया। ठीक है, फैक्टराइजेशन क्या किया हमने। अभी फर्स्ट दोनों में से टू साइन एक्स आपका कॉमन आता है, तो टू साइन एक्स हमने कॉमन ले लिया, तो हमारा जाता है साइन एक्स प्लस वन, और सेकंड में से जब हम वन कॉमन ले रहे हैं तो साइन एक्स प्लस वन आता है। देखिए sine x plus one common आता है और नीचे one plus sine x, that mean sine x plus one already है, तो ये वो कैंसिल होने के लिए होने के बाद डायरेक्ट हम लिखते हैं क्या रहता है हमारा two sine x minus one into sine x plus one whole divided by one plus sine x और साइन एक्स प्लस वन हम बता सकते हैं। ये दोनों कैंसिल होने के बाद आपका रह जाता है two sine x minus one, तो मैं इधर लिख रही हूँ, तो आपका रह जाता है two sine x minus one d x. ठीक है, तो इसका मतलब टू को बाहर आता है, साइन एक्स का integration कॉस एक्स होता है, सी आने से माइनस, इसका रूल्स बताया था, एम एक्स का वन का होता है एक्स प्लस सी, इसका मतलब minus two cos x minus x plus c, यहाँ पर सी इंटीग्रेटिंग कांस्टेंट है, ये आपका आंसर बन जाता है। आई होप आपको समझ में आया, ये थ्री टाइप का क्वेश्चन था। Thank you friends.